Hello everyone, good morning to all of you, good morning everybody. कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। मैं Chandan Sir आप सबका स्वागत करता हूं SD Campus के daily current affairs के क्लासेस में। तो डियर एवरीवन, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए, लाइक बटन जरूर दबा दीजिए ताकि आपको डेली मेरा करंट अफेयर का नोटिफिकेशन जो है वो टाइम पर मिल सके। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं अपने शानदार करंट अफेयर की जर्नी को। तो हमारा पहला करंट अफेयर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा। तो सबसे पहला सवाल है कि अभी हाल ही में बाफ्टा पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? Who has recently won the best actor award at the BAFTA award 2024? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा Cillian Murphy. Option number D जो है वो राइट आंसर होगा। तो किलियन मर्फी, इन इसमें किलियन मर्फी जो है वो एक एक्टर है, ठीक है, और इनको बाफ्टा अवार्ड 2024 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। अगर हम बाफ्टा की बात करें तो बाफ्टा का पूरा नाम है British Academy of Film and Television Arts. तो बाफ्टा का पूरा नाम है British Academy of Film and Television Arts. इसकी शुरुआत 1949 से हुई थी। इस बार 2024 में ये 77 नंबर का एडिशन रहा है बाफ्टा का। इसमें बेस्ट फिल्म का जो अवार्ड मिला है, यानी कि बाफ्टा में बेस्ट फिल्म का जो अवार्ड मिला वो ओपेनहीमर को मिला है, ओपेनहीमर को। और इसमें बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड मिला वो किलियन मर्फी को मिला है ओपेनहीमर मूवी के लिए। और बेस्ट एक्ट्रेस का जो अवार्ड मिला बाफ्टा में वो एम्मा स्टोन, एम्मा स्टोन को मिला है पुअर थिंग्स के लिए। और इसमें बेस्ट डायरेक्टर का जो अवार्ड मिला है वो ओपेनहीमर मूवी के बेस्ट डायरेक्टर रहे क्रिस्टोफर नोलन को मिला है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है। तो अभी बाफ्टा अवार्ड 2024 में बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड मिला वो किलियन मर्फी को मिला है। किस मूवी के लिए? तो ओपेनहीमर मूवी के लिए। इस बार का 77 एडिशन था। इसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड किलियन मर्फी को मिला है ओपेनहीमर मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड इम्मा स्टोन को मिला है पुअर थिंग्स के लिए। और बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड ओपेनहीमर मूवी के लिए मिला है क्रिस्टोफर नोलन को। तो इतनी बातें आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो किलियन मर्फी है, जिनको अभी बाफ्टा अवार्ड 2024 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है किलियन मर्फी को, इनसे रिलेटेड अभी हाल ही में एक और करंट अफेयर आया था कि अभी हाल ही में एक और अवार्ड हुआ था जिसका नाम है गोल्डन ग्लोब अवार्ड।
ये भी बेस्ट मूवी को, बेस्ट एक्टर को, बेस्ट एक्ट्रेस को दिया जाता है गोल्डन ग्लोब अवार्ड। तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 जो इस बार का 81 एडिशन था, मैंने आपको पढ़ाया था, ये अमेरिका के कैलिफोर्निया के बेवर्ली हिल्स में आयोजित हुआ था। तो इसमें बेस्ट मोशन पिक्चर का अवार्ड मिला था ओपेनहाइमर को। बेस्ट मेल एक्टर का अवार्ड मिला था आपका किलियन मर्फी को ओपेनहाइमर मूवी के लिए। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था आपका आ, क्या नाम है उसका, लिली ग्लैडस्टोन को। फिल्म का नाम है killer of the flower moon. और इसमें बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है आपका क्रिस्टोफर नोलन को ओपेनहाइमर मूवी के लिए। ये मैंने आपको पढ़ाया था गोल्डन ग्लोब अवार्ड। तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 जो इस बार का 81 एडिशन था, उसमें भी बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था किलियन मर्फी को आपका फिल्म ओपेनहाइमर के लिए। और फाइनली जो बाफ्टा अवार्ड हुआ 2024, उसमें भी बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है किलियन मर्फी को, किस मूवी के लिए? ओपेनहाइमर मूवी के लिए। तो इतनी बातें आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है। आपको यह भी याद होगा, मैंने आपको पढ़ाया था कि अभी 54 एडिशन का international film festival of India का भी आयोजन हुआ था। कहां पर हुआ था? गोवा में, गोवा की कैपिटल पणजी में। <clears throat> उसमें ओपनिंग फिल्म रही थी कैचिंग डस्ट, जो यूनाइटेड किंगडम की मूवी है। इसमें गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला था किस बेस्ट फिल्म को? तो गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला था बेस्ट फिल्म एंडलेस बॉर्डर को। और Satyajit Ray life time achievement award मिला था माइकल डगलस को, आपको मैंने पढ़ाया है। और इसमें क्लोजिंग फिल्म रही थी आपका फीदर वेट, जो एक यूएस की मूवी है। ये सब हम आपको बैकडेट के Current Affairs में पढ़ाए हैं, ये आपको याद होगा, ठीक है, तो याद रखना है। इसी तरह से आपको यह भी एक मैंने करंट अफेयर हाल ही में पढ़ाया था, जो है आपका ग्रैमी अवार्ड। ये म्यूजिक के फील्ड में दिया जाता है, संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। तो ग्रैमी अवार्ड 2024 जो इस बार का 66 एडिशन था, ये कहां पर हुआ था? लॉस एंजल्स अमेरिका में हुआ था। ग्रैमी अवार्ड म्यूजिक के क्षेत्र में दिया जाता है, संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। कौन देता है? तो रिकॉर्डिंग एकेडमी देती है। और किस भारतीय एल्बम ने अभी हाल ही में यह अवार्ड जीता है? तो ग्रैमी अवार्ड अभी किस भारतीय एल्बम ने जीता है? तो उस एल्बम, एल्बम का नाम है दिस मोमेंट। और ये दिस मोमेंट एल्बम में, ठीक है, कौन कौन काम किए थे? तो तबला वादक जाकिर हुसैन, वायलिन वादक गणेश राजगोपालन, गायक शंकर महादेवन और ताल वादक जिसका नाम है शेलवा गणेश विनायक राम। तो ये सारे मिलकर ये एक एल्बम बनाए थे जिसका नाम था दिस मोमेंट। और दिस मोमेंट को जो है आपका ये भारतीय एल्बम रही है जिसको ये अवार्ड मिला है ग्रैमी अवार्ड। और इन सब का जो ग्रुप है, इस ग्रुप का नाम दिया गया है शक्ति बैंड ग्रुप। याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट है। <clears throat> और जाकिर हुसैन और बांसुरी वादक जिसका नाम है राकेश चौरसिया, इन्होंने पस्तो और एज वी स्पीक के लिए भी ग्रैमी अवार्ड जीता था। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है। और इसी ग्रैमी अवार्ड में एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था टेलर स्विफ्ट को मिडनाइट्स के लिए। रिकॉर्ड ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला किसे? तो माइली साइरस को फ्लावर्स के लिए। और सॉन्ग ऑफ द ईयर रहा है जिसका नाम है Billie Eilish what was I made for के लिए। तो इतनी बात आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, ये सब मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। इसी तरह से आपको कुछ और भी बैक डेट का करंट अफेयर अगर हम रिवीजन कराएं फिल्म इंडस्ट्री को लेकर, तो मैंने आपको पढ़ाया था कि अभी हाल ही में किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म को 96 नंबर का एकेडमी अवार्ड, जिसको हम ऑस्कर अवार्ड कहते हैं, उसके लिए नॉमिनेट किया गया है। तो उस, तो फिल्म का नाम क्या है? टू किल अ टाइगर। तो अभी हाल ही में किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म को 96 नंबर का जो अकादमी अवार्ड है, जिसको हम ऑस्कर अवार्ड कहते हैं, उसके लिए नॉमिनेट किया गया है? तो टू किल अ टाइगर के लिए। और इस मूवी के डायरेक्टर कौन है? तो निशा पाहुजा, जो दिल्ली से बिलोंग करती है। 10 मार्च को ये लॉस एंजल्स के डॉल्बी थिएटर में आयोजन होने वाला है। 96 नंबर का ऑस्कर अवार्ड, एकेडमी अवार्ड का वितरण होगा। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है। <clears throat> ऑस्कर अवार्ड की अगर हम बात करें तो 2023 में जो ऑस्कर अवार्ड का नाम अनाउंसमेंट हुआ था, ऑस्कर अवार्ड डिस्ट्रीब्यूट हुआ था, तो 2023 में जो एकेडमी अवार्ड को ही हम ऑस्कर अवार्ड कहते हैं, ये फिल्म इंडस्ट्री में दिया जाने वाला सबसे हाईएस्ट अवार्ड है पूरी दुनिया में। तो ऑस्कर अवार्ड 2023 जो 95 एडिशन का था, उसमें बेस्ट पिक्चर का अवार्ड मिला था everything everywhere all at once के लिए। और ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था ब्रेंडन फ्रेजर को द वेल मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था मिशेल योह को, ठीक है, पहली एशियन के लिए। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला था डेनियल क्वान को। बेस्ट सॉन्ग का अवार्ड मिला था भारत का वो song Naatu Naatu song RRR movie का, जिसके म्यूजिक डायरेक्टर थे <coughs> एम एम कीरावनी। और इसमें बेस्ट डॉक्यूमेंट्री मूवी का अवार्ड मिला था द एलिफेंट विस्पर के लिए, जिसके डायरेक्टर थे कार्तिकी गोंजाल्विस। तो इतना पॉइंट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है। तो ये हो गई ऑस्कर अवार्ड्स की बात, क्लियर। चलिए, तो इतनी बातें आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट करंट अफेयर्स के तरफ। और हमारा अगला करंट अफेयर है कि अभी हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने इनसैट थ्री डी एस सैटेलाइट को अभी हाल ही में लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा प्यारा ISRO, Indian Space Research Organisation. तो अभी हाल ही में इसरो ने इनसैट थ्री डी एस नाम का सैटेलाइट को लॉन्च किया है। अगर हम इनसैट थ्री डी एस सैटेलाइट की बात करें तो यह किस तरह का सैटेलाइट है? यह एक मेट्रोलॉजिकल जो है सैटेलाइट है, मेट्रोलॉजिकल सर्वे का मतलब मौसम विज्ञान संबंधी सूचना इसरो को देगा। तो मौसम पूर्वानुमान, ठीक है, कि भविष्य में मौसम कैसा होने वाला है, कब बारिश होगा, कब तूफान आएगा, कहां पर कौन सा कैसा मौसम रहने वाला है। तो मौसम पूर्वानुमान और आपदा प्रबंधन को बढ़ावा देने के लिए यह सैटेलाइट इसरो ने अभी हाल ही में लॉन्च किया है, जिसका नाम है इनसैट थ्री डी एस सैटेलाइट। इसको इसरो ने लॉन्च किया है। यह एक मेट्रोलॉजिकल आपका एस्टिमेशन सैटेलाइट है, याद रखिएगा। मौसम पूर्वानुमान और आपदा प्रबंधन मतलब जो नेचुरल डिसास्टर है उस पर कंट्रोल करने के लिए, उसको बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, ये डिजाइन किया गया है सैटेलाइट को। और इसको अभी लॉन्च किया गया है आंध्र प्रदेश हरिकोटा सतीश धवन स्पेस सेंटर से। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो ये जो इनसैट थ्री डी एस सैटेलाइट है इसको किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो उस रॉकेट का नाम है जीएसएलवी एफ फोर्टीन नाम का rocket. GSLV geo synchronise launch vehicle इसको कहते हैं। Geo synchronise launch vehicle F fourteen नाम का रॉकेट से ये इनसैट थ्री डी एस नाम का सैटेलाइट को लॉन्च किया है इसरो ने। ये जो जीएसएलवी एफ ट्वेल्व नाम का रॉकेट है इसको हम नॉटी बॉय भी कहते हैं। नॉटी बॉय क्यों कहते हैं नॉटी बॉय? क्योंकि जीएसएलवी एफ ट्वेल्व जो रॉकेट है वो ज्यादातर उतने सफल नहीं रहते हैं, है ना। वो मतलब ज्यादातर इस इस रॉकेट से अगर कोई भी सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है तो उसमें कुछ ना कुछ दिक्कतें आती रहती है। लेकिन ये इस बार जो ये इनसैट थ्री डी एस नाम का जो सैटेलाइट लॉन्च किया गया जीएसएलवी एफ फोर्टी नाम का रॉकेट से, वो पूरे तरह से सफल रहा है। इसलिए जीएसएलवी एफ फोर्टी नाम का जो रॉकेट है इसको नॉटी बॉय रॉकेट कहते हैं, ये आपको याद रखना है। इससे पहले अगर हम बात करें तो 2013 में इसी तरह से मौसम पूर्वानुमान के लिए, ठीक है, वेदर फोरकास्टिंग के लिए एक और सैटेलाइट लॉन्च किया गया था जिसका नाम था इनसैट थ्री डी। ये 2013 में लॉन्च किया गया था। और इसी तरह का 2016 में एक और सैटेलाइट लॉन्च किया गया था वेदर फोरकास्टिंग के लिए, वो था आपका इनसैट थ्री डी आर, इनसैट थ्री डी आर, ठीक है। तो ये दोनों सैटेलाइट भी जो 2013 में लॉन्च किया गया था इनसैट थ्री डी और 2016 में लॉन्च किया गया था इनसैट थ्री डी आर, ये दोनों सैटेलाइट भी एक वेदर फोरकास्टिंग सैटेलाइट था। तो इन दोनों सैटेलाइट को और सपोर्ट करने के लिए, इन दोनों सैटेलाइट को और बेहतर तरीके से सपोर्ट करने के लिए ये इनसैट थ्री डी एस नाम का सैटेलाइट को अभी इसरो ने लॉन्च किया है, ठीक है, याद रखिएगा, जो एक वेदर फोरकास्टिंग सैटेलाइट है। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? जीएसएलवी एफ फोर्टी नाम का रॉकेट से। कहां से लॉन्च किया गया? तो श्री हरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से। इनसैट का फुल फॉर्म अगर आपसे पूछे कि इनसैट का फुल फॉर्म क्या है, तो इनसैट का फुल फॉर्म है Indian national satellite, Indian national satellite, ये आपको याद रखना है। और सबसे पहले इनसैट वन बी, मतलब सबसे पहले इसरो जो है वो 1983 में इनसैट वन बी को लॉन्च किया था, जो एक, अम, क्या बोलते हैं वेदर फोरकास्टिंग सैटेलाइट था। याद रखिएगा इनसैट वन बी जो 1983 में सबसे पहले इसरो ने लॉन्च किया था, मौसम पूर्वानुमान सैटेलाइट यानी कि वेदर फोरकास्टिंग सैटेलाइट। तो इतनी बातें आपको याद रखना, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है। क्लियर? अब आइए, अब हम लोग क्या करने वाले हैं, अब हम लोग पिछले एक सालों में, पिछले एक सालों में कौन-कौन से रॉकेट से हमने कौन-कौन सा सैटेलाइट लॉन्च किया है, आइए एक बार हम उसका क्विक रिवीजन करते हैं कि पिछले एक सालों से <clears throat> पिछले एक सालों में हमने कौन-कौन से रॉकेट से कौन-कौन सा सैटेलाइट लॉन्च किया है। आइए एक बार हम उसका क्विक रिवीजन कर लें, क्योंकि इससे एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, ठीक है, PSLV C fifty four polar satellite launch vehicle कहते हैं। पीएसएलवी का पूरा नाम पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो पीएसएलवी सी फिफ्टी फोर नाम का रॉकेट से हमने भूटान का एक सैटेलाइट लॉन्च किया था जिसका नाम था, ठीक है, इनसैट टू बी सैटेलाइट, याद रखिएगा। उसके बाद पीएसएलवी सी फिफ्टी फाइव नाम का रॉकेट से हमने सिंगापुर का एक सैटेलाइट लॉन्च किया था जिसका नाम था टेल ईओएस जीरो टू, टेल ईओएस जीरो टू। उसके बाद पीएसएलवी सी फिफ्टी सिक्स नाम का रॉकेट से हमने सिंगापुर का सात सैटेलाइट लॉन्च को, सिंगापुर का सात सैटेलाइट को लॉन्च किया था, जिसमें से एक सैटेलाइट का नाम था डीएसएसएआर सैटेलाइट, जो खराब मौसम में भी अच्छे से काम कर सकेगा। उसके बाद पीएसएलवी सी फिफ्टी सेवन नाम का रॉकेट से हमने 2 सितंबर 2023 को आदित्य एल वन सन के स्टडी के लिए, भारत ने सूर्य के अध्ययन के लिए आदित्य एल वन नाम का सैटेलाइट को भी मिशन को लॉन्च किया था। <clears throat> किस रॉकेट से? तो पीएसएलवी सी फिफ्टी सेवन नाम का रॉकेट से। उसके बाद पीएसएलवी सी फिफ्टी एट नाम का जो रॉकेट है, पीएसएलवी सी फिफ्टी एट नाम का रॉकेट, उससे हमने 1 जनवरी 2024 को देश का पहला, ठीक है, जो है वो एक्सपोसेट नाम का सैटेलाइट लॉन्च किया था। एक्सपोसेट का पूरा नाम है x ray polarimeter satellite. X-ray polarimeter satellite ये ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में ब्लैक होल्स पर रिसर्च करेगा। तो पूरे ब्रह्मांड में ब्लैक होल पर रिसर्च करने के लिए हमने 1 जनवरी 2024 को एक सैटेलाइट लॉन्च किया था, उसका नाम था एक्सपोसेट नाम का सैटेलाइट, एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट, जिसको हमने पीएसएलवी सी फिफ्टी एट नाम का रॉकेट से लॉन्च किया था। उसके बाद हमने जीएसएलवी एफ ट्वेल्व नाम का रॉकेट से नेविगेशन का फर्स्ट जनरेशन का सैटेलाइट भी लॉन्च किया था।
उसके बाद हमने 2023 में एसएसएलवी D2 नाम का रॉकेट से, एसएसएलवी का पूरा नाम स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता है, स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो एसएसएलवी D2 नाम का रॉकेट से हमने तीन सैटेलाइट को लॉन्च किया था, EOS 07, जेनस 01 और आजादी सेट 2। ये तीन सैटेलाइट को हमने लॉन्च किया था, ठीक है। ये तीनों कम्युनिकेशन सैटेलाइट है और ये भारत का सबसे छोटा रॉकेट है। तो अब तक इसरो के इतिहास में भारत का सबसे छोटा रॉकेट है ये एसएसएलवी D2 नाम का रॉकेट, जिससे हमने तीन सैटेलाइट को लॉन्च किया। चंद्रयान थ्री एस को आप तो भूल ही नहीं सकते हैं। चौदह सितंबर दो हज़ार, चौदह जुलाई 2023 को हमने L V M three M four नाम का रॉकेट से, यानी कि launch vehicle mark three M four नाम का रॉकेट, जिसको हम बाहुबली रॉकेट कहते हैं, तो उससे हमने चंद्रयान थ्री ना चंद्रयान थ्री मिशन को लॉन्च किया था। उसके बाद आपको यह भी पता होगा कि दुनिया में एक ऐसा देश है चाइना, जिन्होंने मीथेन गैस से ऑपरेट होने वाला एक रॉकेट को लॉन्च किया था, जिसका नाम था, रॉकेट का नाम जूके टू। तो जूके टू ये एक रॉकेट का नाम है जिससे चाइना ने मीथेन से ऑपरेट होने वाला एक सैटेलाइट को लॉन्च किया था, ये आपको याद रखना। उस रॉकेट का नाम है जूके टू। और रसिया ने भी अपना एक मून मिशन लॉन्च किया था जुलाई मंथ में, जो असफल रहा, ठीक है। तो रशिया का मून मिशन का नाम था लूना 25, ठीक है। इसको किस रॉकेट से रशिया ने लॉन्च किया था? सुयोज टू नाम का रॉकेट से। उसके बाद आपको पता होगा, अभी मैंने अभी जस्ट आपको बताया कि इनसैट थ्री डी एस नाम का एक सैटेलाइट, जिसको हमने किस रॉकेट से लॉन्च किया है? जीएसएलवी एफ ट्वेल्व नाम का रॉकेट से, geo synchronise launch vehicle F two F forty नाम का रॉकेट से हमने इसको लॉन्च किया है। इनसैट थ्री डी एस नाम का सैटेलाइट, जो वेदर फोरकास्टिंग सैटेलाइट है, याद रखिएगा। और आपको पता होगा स्पेस एक्स ने, स्पेस एक्स जो टेस्ला का स्पेस कंपनी है, यानी कि जो एलन मस्क है उनकी स्पेस कंपनी है जिसका नाम है आपका स्पेस एक्स। तो स्पेस एक्स ने, स्पेस एक्स का जो फैल्कॉन 9 नाम का रॉकेट है, स्पेस एक्स का जो फैल्कॉन 9 नाम का रॉकेट है, उससे इसरो ने अभी हाल ही में एक सैटेलाइट लॉन्च किया था जिसका नाम था जीएसएलवी जी ट्वेंटी सैटेलाइट, जो एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट है। और आपको याद आएगा पेस मिशन, याद है? महासागर, महासागर का मतलब होता है ओशियंस, मतलब और वायुमंडल जिसको हम लोग कहते हैं एटमॉस्फेयर। तो वायुमंडल और मतलब एटमॉस्फेयर और आपका हम बात करते हैं <clears throat> महासागर जिसको हम ओशियन कहते हैं, तो एटमॉस्फेयर और ओशियंस के स्टडी के लिए नासा ने एक पेस मिशन को लॉन्च किया था। किस रॉकेट से? तो फैल्कॉन 9 नाम का रॉकेट से, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो मैंने आपको पेस मिशन पढ़ाया था कि महासागर, ओशियंस और एटमॉस्फेयर, वायुमंडल के अध्ययन करने के लिए पेस मिशन को किसने लॉन्च किया था? नासा ने, जो अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। पेस का पूरा नाम है, क्या नाम है? Plankton aerosol cloud ocean ecosystem. इसको किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? तो फैल्कन 9 नाम का रॉकेट से। किसने लॉन्च किया? तो स्पेस एक्स ने। यह भी आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है, मैंने अभी पढ़ाया है अभी आपको, ठीक है। फरवरी का ही करंट अफेयर है ये, ठीक है। उसके बाद अब बात इसरो की भी कर लें थोड़ा, क्योंकि इसरो ने ही इसको लॉन्च किया है। तो इसरो का पूरा नाम है Indian space research organisation. ISRO की स्थापना कब हुई थी? तो इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को, ठीक है, है ना, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। किस फाइव ईयर प्लान में? तो चौथी पंचवर्षीय योजना में, फोर्थ फाइव ईयर प्लान में। इसरो की बात करें तो इसका इसका हेडक्वार्टर कहां है? तो इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, इसलिए बेंगलुरु को हम स्पेस सिटी कहते हैं। इसरो के पहले चेयरमैन कौन थे या इसरो के संस्थापक कौन थे, फाउंडर कौन थे? तो उनका नाम था विक्रम साराभाई। इसरो के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? तो इसरो के वर्तमान में जो चेयरमैन है उसका नाम है एस सोमनाथ, जो अभी दसवें नंबर के चेयरमैन है। और इनके जीवन पर आधारित, किनके जीवन पर आधारित? एस सोमनाथ ने अपने खुद की एक ऑटोबायोग्राफी लिखी थी जिसका नाम था नीलावु कुदीचा सिमंगल, जो मलयालम लैंग्वेज में लिखा गया है। तो इसरो के जो वर्तमान में चेयरमैन है एस सोमनाथ, इन्होंने अपनी खुद की एक ऑटोबायोग्राफी लिखी है जिसका नाम है नीलावु कुदीचा सिमंगल, जो मलयालम लैंग्वेज में लिखा गया है। और आपको याद होगा, यह फरवरी का ही करंट अफेयर है कि अभी एस सोमनाथ जी को उनके बेहतर कार्य के लिए एक अवार्ड से सम्मानित किया गया था, केपीपी नंबियर पुरस्कार 2024। याद है ना, मैंने पढ़ाया है कि इसरो के चेयरमैन एस सोमनाथ जी को अभी केपीपी नाम्बियार पुरस्कार 2024 से भी सम्मानित किया गया। याद होगा, मैंने पढ़ाया है रिसेंटली। इसरो के फॉर्मर चेयरमैन, इसरो के फॉर्मर चेयरमैन थे के सिवन, इनको रॉकेट मैन ऑफ इंडिया कहते हैं, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट है। जबकि rocket woman of India Ritu Karidhal को कहा जाता है, जो चंद्रयान थ्री की लीडिंग डायरेक्टर थी और 2013 में जो मंगल मिशन लॉन्च किया गया था, मार्स मिशन, उसकी डिप्टी डायरेक्टर थी। और इसरो का मोटो क्या है? इसरो का मोटो क्या है? Space technology in service of humankind. ISRO ने बेंगलुरु में 2023 में एक वर्चुअल म्यूजियम लॉन्च किया था जिसका नाम था स्पार्क, यह भी आपको याद रखना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसरो को दो टारगेट दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसरो को दो टारगेट दिया है। पहला टारगेट कि 2035 तक, 2035 तक तुमको अपना खुद का एक स्पेस स्टेशन स्थापित करना है और 2040 तक इंसान को चंद्रमा तक पहुंचाना है, यह आपको याद रखना है। <coughs> इसरो का एक मिशन है गगनयान मिशन, जो 2024 या 25 को लॉन्च होने वाला है। तो ये जो गगनयान मिशन है, इसका उद्देश्य है मानव को अंतरिक्ष तक पहुंचाना, मानव को स्पेस तक पहुंचाना, यह आपको याद रखना है, ठीक है। एक इसरो का समुद्रयान मिशन भी है, समुद्रयान मिशन, जिसका उद्देश्य है कि समुद्र के गहराई में 6000 मीटर तक पहुंचना मिनरल और वाटर ऑर्गेनिज्म के स्टडी के लिए, ठीक है। और इसमें एक स्पेशल टाइप का व्हीकल का यूज किया जाएगा, जिसका जो 6000 मीटर की गहराई तक समंदर में जाएगा, जो खनिज है समुद्र के अंदर खनिज और जो जलीय जीव है उसके स्टडी करेगा। और उस व्हीकल का नाम होगा मत्स्य 6000। इसी में वैज्ञानिक लोग बैठकर जाएंगे समुद्र के नीचे 6000 मीटर मिनरल और वाटर ऑर्गेनिज्म के स्टडी के लिए। उस व्हीकल का नाम है मत्स्य 6000। आपको पता है इसरो ने अपना एक खुद का एक सॉफ्टवेयर बनाया है, उस सॉफ्टवेयर का नाम है फिस्ट। फिस्ट का पूरा नाम है finite element analysis of structure. ये जो सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर में इसरो के वैज्ञानिक लोग क्या करेंगे, रॉकेट और सैटेलाइट वगैरह डिजाइन करेंगे, याद रखिएगा। और 1 जनवरी 2024 को इसरो ने एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट को लॉन्च किया। पूछेगा बताओ 2024 का पहला सैटेलाइट कौन सा इसरो ने लॉन्च किया? तो 2024 का पहला सैटेलाइट जो इसरो ने लॉन्च किया था उसका नाम था एक्सपोसेट नाम का सैटेलाइट, जो ब्रह्मांड के स्टडी के लिए, यूनिवर्स में ब्लैक होल्स के स्टडी के लिए इसरो ने 1 जनवरी 2024 को अपना पहला सैटेलाइट लॉन्च किया था, XPoSat satellite, x-ray polarimeter satellite, ठीक है, याद रखिएगा। किस रॉकेट से? तो पीएसएलवी सी फिफ्टी एट नाम का रॉकेट से। और अभी हाल ही में पहली बार इतिहास में, पहली बार इसरो के इतिहास में, पहली बार इसरो के इतिहास में इसरो ने किस विदेश, विदेशी रॉकेट से अपना सैटेलाइट लॉन्च किया है? तो पहली बार इसरो के इतिहास में इसरो ने जीएसएलवी 20 नाम का जो सैटेलाइट है उससे, मतलब कहने का मतलब जीएसएलवी 20 सैटेलाइट को फैल्कॉन 9 नाम का रॉकेट से लॉन्च किया है। फैल्कॉन 9 ये जो टेस्ला मतलब क्या बोलते हैं वो फैल्कॉन 9 जो नाम का जो रॉकेट है ये स्पेस एक्स कंपनी ने बनाया है, ठीक है, जो एलन मस्क की स्पेस एजेंसी है स्पेस एक्स अमेरिका की, उसके द्वारा बनाया गया ये रॉकेट है फैल्कॉन 9 नाम का रॉकेट। तो पहली बार इसरो अपने इतिहास में, पहली बार इसरो अपने इतिहास में इसी 2024 के जनवरी मंथ में पहली बार इसरो ने इतिहास में अपना एक खुद का सैटेलाइट लॉन्च किया है, ठीक है, जीएसएलवी 20 सैटेलाइट जो एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, और किस रॉकेट से? फैल्कॉन 9 नाम का रॉकेट से, जो एक विदेशी कंपनी का रॉकेट है। समझ में आया? तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है। और ये रॉकेट को किस, किसने बनाया है? फैल्कॉन 9 नाम का रॉकेट को स्पेस एक्स ने, ठीक है, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट है।
तो ये हो गया इसरो से रिलेटेड आपको बैकडेट का Current Affairs और स्टैटिक पॉइंट्स मैंने आपको बताया। मैंने आपको बताया अभी देखो केपीपी नंबियार पुरस्कार 2024 से सम्मानित किसे किया गया? एस सोमनाथ को। किसके द्वारा? तो Institute of Electrical and Engineering Kerala के द्वारा। यह पुरस्कार इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के जो अग्रणी एक वैज्ञानिक, एक इंजीनियर जिसका नाम है के केपीपी नंबियार, उनकी याद में दिया जाता है, जो Institute of Electronic and Electronic Engineering Kerala के संस्थापक थे, फाउंडर थे। और ये जो पुरस्कार है केपीपी नाम्बियार पुरस्कार, ये मानवता के लिए टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने के लिए किसी पर्सन या किसी ग्रुप को दिया जाता है। तो ये आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। इसी तरह भी इसरो को एक और अवार्ड मिला था 2023 में, लीफ एरिक्सन लूनर प्राइज। याद है 2023 में मिला था इसरो को Leif Erikson lunar prize, Chandrayaan three के सफलतापूर्वक लैंडिंग के उपलक्ष्य में, ठीक है, लीफ एरिक्सन लूनर प्राइज 2023 से सम्मानित किया गया था इसरो को। यह पुरस्कार कौन देता है? आइसलैंड। तो आइसलैंड के हसविक नामक शहर में इन्वेस्टिगेशन म्यूजियम के द्वारा यह अवार्ड जो है ये मून मिशन पर रिसर्च करने के लिए या एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट पर बेहतर तरीके से रिसर्च करने के लिए, ठीक है, स्पेस एजेंसी को यह अवार्ड दिया जाता है, जो इस बार 2023 में Leif Erikson lunar prize ISRO को दिया गया था। याद रखिएगा, मैंने आपको पढ़ाया है, सुपर इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो पूछेगा इसरो के वर्तमान में जो साइंटिस्ट है जिनका नाम है एस सोमनाथ, दसवें नंबर के ये अभी चेयरमैन है, तो इसरो के जो वर्तमान में चेयरमैन है जिसका नाम है एस सोमनाथ, इनको किस अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो केपीपी नाम्बियार पुरस्कार। और पूछेगा इसरो को कौन सा अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो लीफ एरिक्सन लूनर प्राइज। तो इतनी बातें आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है। क्लियर? अब जब बात इसरो की हो गई और रॉकेट्स की हो गई, सैटेलाइट्स की हो गई, तो ये हो नहीं सकता तुझे भूलने से पहले मेरी जान चली जाए। तो चंद्रयान थ्री को भी हम लोग भूल नहीं सकते हैं, बहुत दिन के बाद चंद्रयान थ्री आया है, आइए इसको भी रिवीजन कर लेते हैं। <clears throat> चलो देखते हैं किसको किसको याद है। तो चंद्रयान थ्री ये कब लॉन्च किया गया था? तो चंद्रयान थ्री को चौदह जुलाई को लॉन्च किया गया था। ठीक है, कहां से लॉन्च किया गया था चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को? तो कहां से लॉन्च किया गया था? वही जहां से सारे सैटेलाइट लॉन्च होते हैं, सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया था, आंध्र प्रदेश। और ये चंद्रमा की सतह पर कब कदम रखा? तो दुनिया में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर कदम रखने वाला पहला देश बना है भारत, जो तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर कदम रखा। इसलिए हर साल हम तेईस अगस्त को मनाएंगे नेशनल स्पेस डे, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस। किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था चंद्रयान थ्री को? तो L V M three M four नाम का रॉकेट से, launch vehicle mark three M four नाम का रॉकेट से, जिसको हम बाहुबली रॉकेट या फैट बॉय भी रॉकेट कहते हैं। ये जो रॉकेट है L V M M three M four rocket, इसका वेट कितना है, इसका वजन कितना है? तो थर्टी नाइन हंड्रेड किलोग्राम है। ये आपको याद रखना है। इसको <clears throat> किस लैंड, इसमें जो लैंडर थे उसका नाम था विक्रम और रोवर का नाम था प्रज्ञान। इसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे पी वीरा मुथवेल चंद्रयान थ्री के। और चंद्रयान थ्री को चंद्रमा के जिस स्थान पर उतारा गया उसका नाम क्या दिया गया? शिव शक्ति पॉइंट। अभी लगातार ये बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है और भविष्य में भी पूछने की संभावना है। आगे बढ़ते हैं। चंद्रयान थ्री को लॉन्च करने में कितना रुपया का खर्चा आया था? तो 614 करोड़ रुपया का। मिलियन में बात करें तो 75 मिलियन। चंद्रयान थ्री की लीडिंग डायरेक्टर कौन थी? रितु करिधल। ये लखनऊ की रहने वाली है, उत्तर प्रदेश, और इसको रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से भी अभी हाल ही में इसको सम्मानित किया गया। अभी चंद्रयान थ्री में जो काउंटडाउन लेडी थी उसका नाम था एन वलारमथी, इनका भी डेथ हो गया। देखे थे ना जब चंद्रयान थ्री लॉन्च कर रहा था तो ये पीछे से इसका आवाज आ रहा था, ten second, nine second, eight second, seven second, four second, three second, two, one, zero, उसके बाद रॉकेट लॉन्च। तो उसमें काउंटडाउन लेडी यही थी चंद्रयान थ्री की, एन वलारमथी, जिनका डेथ हो गया, ठीक है। और लीफ एरिक्सन लूनर प्राइज से सम्मानित किया गया इसरो को चंद्रयान थ्री के सफलतापूर्वक लैंडिंग के उपलक्ष्य में। आदित्य एल वन की बात करें तो आदित्य एल वन में एल का पूरा नाम है लैग्रेंज पॉइंट। ये भारत का पहला सूर्य विषम मिशन है। लैग्रेंज पॉइंट उस पॉइंट को कहते हैं जहां पर अगर कोई भी ऑब्जेक्ट को रखा जाए तो ना तो सन का ग्रेविटेशनल फोर्स उसको अपनी ओर खींच सकता है, ना तो अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स उसको अपनी ओर खींच सकता है उस ऑब्जेक्ट को। तो आदित्य एल वन में एल का पूरा नाम है लैग्रेंज पॉइंट। इसको किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? तो P S L V C fifty seven नाम का रॉकेट से। कहां से लॉन्च किया गया? तो सतीश धवन स्पेस सेंटर से। इसमें टोटल कितने पेलोड्स लगाए गए हैं? सात पेलोड लगाए गए हैं। इसके चीफ साइंटिस्ट का नाम है डॉक्टर शंकर सुब्रमण्यम। इसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर का नाम है निगार साजी। चंद्रयान वन कब लॉन्च किया गया था? 2008 में। किस रॉकेट से? तो पीएसएलवी एक्सएल नाम का रॉकेट से। चंद्रयान टू ये 2019 में लॉन्च किया गया था। किस रॉकेट से? तो जीएसएलवी एमके थ्री एम वन नाम का रॉकेट से। तो ये पॉइंट्स भी आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है। चलो जी, अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट Current Affairs की तरफ। हमारा अगला करंट अफेयर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। हाल ही में सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो भारत ने की है। यह मैंने आपको बहुत पहले पढ़ाया था, ठीक है, कि सोशल डेवलपमेंट जो कमीशन है, तो सोशल डेवलपमेंट कमीशन का 62 नंबर का जो सेशन है उसकी अध्यक्षता किस देश ने की है? भारत ने की है। तो अभी भारत ने सोशल डेवलपमेंट कमीशन की 62 नंबर के सत्र की अध्यक्षता की और भारत की ओर से इसमें यूनाइटेड नेशन में जो भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है जिसका नाम है रुचिरा कंबोज, उन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया, इसमें रिप्रेजेंटेटिव किया।
और 2025 में जो सोशल डेवलपमेंट कमीशन का 63 नंबर का सेशन होगा उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? तो पोलैंड करेगा। यह भी आपको याद रखना है। सोशल डेवलपमेंट कमीशन की बात करें तो यह एक आर्थिक मतलब इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल का एक फंक्शनल बॉडी है जो सोशल डेवलपमेंट मामलों पर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग पर चर्चा करने और उसे बढ़ावा देने के लिए एक महत्वपूर्ण इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, ये आपको याद रखना है। मतलब पूरी दुनिया में सामाजिक सुरक्षा को कैसे बेहतर बनाया जाए, लोगों का लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड को कैसे बेहतर किया जाए, समाज में बैलेंस कैसे स्थापित किया जाए, इन सभी मुद्दों पर यहां पर चर्चा किया जाता है। ठीक है, ठीक है। तो इस बार सामाजिक विकास आयोग का 62 नंबर का जो सत्र है उसकी अध्यक्षता किसने किया? तो भारत ने किया। इसमें भारत के तरफ से कौन पार्टिसिपेट किए? तो यूनाइटेड नेशन में भारत की जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रही है रुचिरा कंबोज, ये इसका प्रतिनिधित्व की थी। ठीक है, इसको लीड की थी, ये आपको याद रखना। और 2025 में यानी कि नेक्स्ट ईयर जो सोशल डेवलपमेंट कमीशन का 63 नंबर का सत्र होगा उसकी अध्यक्षता पोलैंड देश करेगा, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है। अब देखिए भारत अभी कहां कहां न्यूज में रहा है, आइए एक बार हम लोग रिवीजन कर लेते हैं कि भारत अभी किस किस मामले में न्यूज में रहा है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि 2023 में जी ट्वेंटी सम्मेलन, अठारहवें नंबर का, एटीन्थ नंबर का जी ट्वेंटी सम्मेलन को होस्ट किया था भारत। उसके बाद शंघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन का जो तेईसवां, 23 नंबर का सम्मेलन हुआ था उसको भी होस्ट किया था भारत। वासेनार एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किया Bharat. Men's hockey world cup पहली बार भारत में हुआ था, भुवनेश्वर में, राउरकेला में जो बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम है वहीं पर हुआ था। ठीक है, मेंस हॉकी वर्ल्ड कप जिसको जर्मनी जीत गया था बेल्जियम को हराकर, तो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन भी भारत में हुआ था। वुमेन्स बॉक्सिंग चैंपियनशिप का आयोजन भी भारत में हुआ था। थर्टींथ नंबर का, तेरहवें नंबर का ICC men's world one day world cup का आयोजन भी भारत में ही हुआ था, आपका 5 अक्टूबर से लेकर 19 नवंबर तक, जिसको ऑस्ट्रेलिया जीता था भारत को हराकर। और क्वाड सम्मेलन 2024 ये भी भारत में होगा। और दिसंबर 2023 में भारत अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति की 81 नंबर की बैठक भी कौन उसकी अध्यक्षता किया था? तो भारत उसकी अध्यक्षता किया था। तो दिसंबर 2023 में India international cotton advisory committee का 81 नंबर की जो मीटिंग हुई थी उसको भी होस्ट भारत किया था। साउथ एशिया का पहला सेंटर फॉर स्पेसीज सर्वाइकल ये कहां पर स्थापित होगा? भारत में, जिसका काम होगा कि भारत में ऐसे जीव जंतु पेड़ पौधे जो विलुप्त होने के कगार पर आ गए हैं उसका संरक्षण करना। तो उसके लिए साउथ एशिया का पहला सेंटर फॉर स्पेसीज सर्वाइकल ये कहां पर स्थापित होगा? भारत में। और यूनाइटेड नेशन के बासठ में 62 नंबर का सोशल डेवलपमेंट कमीशन की अध्यक्षता कौन किया? तो भारत किया। और भारत अभी आर्टेमिस मिशन समझौते का 27वां सदस्य भी बन गया है।
फूड सेफ्टी रेगुलेटर्स जितने भी है उनका ग्लोबल समिट जो हुआ था उसको होस्ट किया था भारत, यह भी आपको याद रखना है 2023 में। भारत ने अभी पारंपरिक दवा माने ट्रेडिशनल मेडिसिन पर आसियान कंट्रीज की सम्मेलन की अध्यक्षता उसको भी भारत किया था, यह भी आपको याद रखना है। भारत अभी international organisation of legal metrology का सर्टिफिकेट जारी करने वाला थर्टींथ नंबर का देश बन गया। 2024 में भारत 46 नंबर का यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी को भी होस्ट कर रहा है। और 2023 में वर्ल्ड कॉफी सम्मेलन, ठीक है, इसको भी होस्ट किया था भारत बेंगलुरु में। विश्व हल्दी सम्मेलन का आयोजन मुंबई में हुआ था, उसको भी भारत होस्ट किया था। तो ये सब अभी भारत किस किस चीजों में सुर्खियों में बना रहा है, ये मैंने आपको रिवीजन करा दिया। ठीक है, हम बढ़ते आगे नेक्स्ट Current Affairs के तरफ। हमारा अगला करंट अफेयर ये काफी इंपॉर्टेंट है, बैडमिंटन का स्पोर्ट्स का करंट अफेयर है कि अभी हाल ही में भारतीय महिला बैडमिंटन टीम ने पहली बार एशिया चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? तो पहली बार गोल्ड मेडल जीता है। तो यह पॉइंट आपको याद रखना है कि अभी हाल ही में भारतीय महिला बैडमिंटन टीम ने पहली बार एशिया चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है। तो कहां पर हुआ था यह आपका एशिया चैंपियनशिप? तो भारतीय महिला बैडमिंटन टीम का जो मतलब कि ये जो पहली बार इसमें एशिया चैंपियनशिप में भारत गोल्ड मेडल जीता है, मतलब भारतीय महिला बैडमिंटन टीम जो है वो पहली बार इसमें भारत को गोल्ड मेडल दिलाई है एशिया चैंपियनशिप में। तो एशिया चैंपियनशिप का आयोजन इस बार मलेशिया में हुआ था। कहां पर हुआ था मलेशिया में? तो मलेशिया के शाह आलम नाम का शहर में हुआ था। ठीक है, तो मलेशिया का शाह आलम नाम का शहर में ये एशिया चैंपियनशिप का आयोजन हुआ था, एक जो बैडमिंटन का टूर्नामेंट है जिसमें भारतीय महिला बैडमिंटन टीम गोल्ड मेडल जीती है पहली बार। किसको हराकर भारतीय महिला टीम ने इसको गोल्ड मेडल जीता है? तो मलेशिया की बैडमिंटन टीम को हराया है। ठीक है, यह भी आपको याद रखना है। इससे पहले 2016 में और 2020 में इंडियन मेंस बैडमिंटन टीम इस एशिया चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल जीता था, यह भी आपको याद रखना है। 2016 और 2020 में जो एशिया चैंपियनशिप है उसमें Indian men's badminton team gold bronze medal जीता था। लेकिन इस बार 2024 में जो एशिया चैंपियनशिप जो मलेशिया के शाह आलम में हुआ है, जो एक बैडमिंटन का टूर्नामेंट था, उसमें इंडियन वुमेन्स बैडमिंटन टीम जो है वो गोल्ड मेडल जीत ली है। किसको हराकर? तो मलेशिया की बैडमिंटन टीम को हराकर। तो इतनी बातें आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब बात बैडमिंटन की हो रही है तो अब आइए पिछले एक सालों में बैडमिंटन से रिलेटेड जितना भी बैक डेट का Current Affairs है वो एक बार हम आपको रिवीजन कराते हैं। तो सबसे पहले दो नाम अभी काफी चर्चे में रहा है जिनका संबंध बैडमिंटन से है। बैडमिंटन खेलने वाले को शटलर कहा जाता है। तो दो नाम है, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी। तो बताओ ये दो नाम चर्चे में क्यों रहा? तो दो नाम चर्चे में इसलिए रहा क्योंकि 2024 के लिए ना, 2023 के लिए ना, हाँ 2023 के लिए राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ठीक है, तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया। तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, जिनका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया है। तो स्पोर्ट्स के फील्ड में, खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला भारत का सबसे हाईएस्ट अवार्ड है ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, जिसको पहले हम राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के नाम से जानते हैं। तो 2023 के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, मेजर ध्यानचंद खेल मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी को। इन दोनों का संबंध बैडमिंटन से है। क्यों सम्मानित किया गया? क्योंकि Malaysia Open, Canada Open, Indonesia Open, Korea Open, Swiss Open, इन सभी बैडमिंटन से रिलेटेड जो टूर्नामेंट हुए हैं, ठीक है, इन सब में, ठीक है, मेंस डबल में, मेंस डबल में जो है भारत को गोल्ड मेडल यही दोनों की जोड़ी दिलाए हैं, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी। तो इतना पॉइंट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है डियर एवरीवन, ठीक है, ओके। चलिए, तो ये आपको याद रखना है, ओके। चलिए, उसके बाद हम अगर बात करें तो बीडब्ल्यूएफ मतलब बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, तो बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता था? एचएस प्रणय ने जीता था। याद रखिएगा, इसमें इसने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में HS Prannoy bronze medal, bronze medal जीते थे। तो एग्जाम में पूछेगा बताओ एचएस प्रणय का संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से है। मलेशिया मास्टर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023, उसमें मेन सिंगल का टाइटल एचएस प्रणय जीते थे, यह भी आपको याद रखना है। कनाडा ओपन 2023 जो एक बैडमिंटन का टूर्नामेंट था, इसमें लक्ष्य सेन जो है वो मेन सिंगल का टाइटल जीते थे। सूदी रमन कप, इसका संबंध किससे है? बैडमिंटन से है, यह हर दो दो साल पर होता है। तो सूदी रमन कप 2023 ये चाइना में हुआ था, इसको चाइना जीत गया था साउथ कोरिया को हराकर। 2025 में जो सूदी रमन कप होगा वो स्पेन में होगा। उसके बाद इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023, इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 जिसको योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन भी कहते हैं, उसमें मेन सिंगल का टाइटल कुलनावत विदित सरन ने जीते हैं, जो थाईलैंड के बैडमिंटन प्लेयर है। और वुमेन सिंगल का टाइटल इसमें आन सी योंग जीती थी, जो साउथ कोरिया की बैडमिंटन प्लेयर है। बैडमिंटन में किस पुरुष खिलाड़ी ने अभी सबसे तेज हीट का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? तो सात्विक साईराज। तो जो कोरिया ओपन हुआ था उसमें सात्विक साईराज ने अपने बैडमिंटन से इतना जोर से कॉर्क को मारा जो पांच, जिसकी रफ्तार 545 किलोमीटर प्रति घंटा दर्ज की गई है। तो उसके लिए जो है बैडमिंटन में सात्विक साईराज जो है रंकी रेड्डी, उन्होंने सबसे तेज हिट का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, याद रखिएगा। बैडमिंटन के लिए नेशनल एक्सीलेंस सेंटर की स्थापना कहां पर की गई? तो बैडमिंटन के लिए नेशनल एक्सीलेंस सेंटर की स्थापना की गई है असम के गुवाहाटी में, याद रखिएगा। अभी अबू धाबी मास्टर्स 2023 में वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? तो अबू धाबी मास्टर 2023 जो एक बैडमिंटन का टूर्नामेंट था, ये यूएई के अबू धाबी में हुआ था। तो अबू धाबी मास्टर्स 2023 में वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है उन्नति हुड्डा ने, याद रखिएगा। अभी नाइनटीन्थ नंबर का एशियन गेम हुआ था चाइना के हांगझोउ में, आपको याद होगा 23 सितंबर से 8 अक्टूबर तक। तो नाइनटीन्थ नंबर का एशियन गेम में भारत तीन मेडल जीता था बैडमिंटन में, जिसमें से एक गोल्ड था, एक सिल्वर था, एक ब्रॉन्ज था। ये आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है। और इसमें एक गोल्ड, एक सिल्वर, एक ब्रॉन्ज किसने जीता? तो किदाम्बी श्रीकांत जीते, उसके बाद आपका लक्ष्य सेन जीते और चिराग शेट्टी जी जीते। और इसमें ब्रॉन्ज मेडल जीते थे एच एस प्रणय। तो इतनी पॉइंट आपको याद रखना है। दो तरह के कप्स होते हैं, एक थॉमस कप, एक उबर कप। पूछेगा थॉमस कप और उबर कप का संबंध किससे है? तो बैडमिंटन से है। लेकिन थॉमस कप ये एक मेंस बैडमिंटन टूर्नामेंट है, Uber cup women's badminton tournament है, ये 2022 में हुआ था लास्ट। थॉमस कप जो 2022 में हुआ था, जो एक मेंस बैडमिंटन टूर्नामेंट है, इसको भारत जीत गया था पहली बार इंडोनेशिया को हराकर। और उबर कप जो एक वुमेन्स बैडमिंटन टूर्नामेंट है, वुमेन्स बैडमिंटन चैंपियनशिप है, इसको चाइना जीत गया था साउथ कोरिया को हराकर। और अभी इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 में वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? तो ताई त्यूजिंग ने जीता है। ताई त्यूजिंग, इनका संबंध चाइना ताइपे से है। मैं फिर से रिपीट करता हूं कि इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024 में वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है ताई त्यूजिंग, जो चाइना ताइपे की है। और मेन सिंगल का टाइटल जीते थे सी यू क्यूई, सी यू क्यूई, ठीक है, जो रिपब्लिक ऑफ चाइना से बिलोंग करते हैं। तो इतनी बातें आपको याद रखना है। आपको यह भी याद रखना है कि अभी हाल ही में Syed Modi India international badminton tournament हुआ था 2023 में। तो Syed Modi India international badminton tournament 2023 में जो हुआ, उसमें वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? तो अकाने यामागुची ने जीता है, 28 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक। कहां पर हुआ था ये? लखनऊ में हुआ था, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट है। और इसमें वुमेन सिंगल का टाइटल अकाने यामागुची जीती है, जो जापान से बिलोंग करती है। और मेन सिंगल का टाइटल इसमें छी यू चेन जीते थे, जो चाइना ताइपे से बिलोंग करते हैं। तो इतनी बातें आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट। साथ ही साथ आपको याद होगा कि अभी 85 नंबर का सीनियर नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता है? तो 85 नंबर का जो सीनियर नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 हुआ था, उसमें मेन सिंगल का टाइटल जीते हैं चिराग सेन और वुमेन सिंगल का टाइटल जीती थी अनमोल खर्रब।
और ये कहां पर हुआ था ये इवेंट? ये असम के गुवाहाटी में हुआ था। ये पॉइंट आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है। और मलेशिया ओपन में अभी मेंस डबल में भारत के लिए पहला सिल्वर मेडल किसने जीता? तो मलेशिया ओपन जो बैडमिंटन का टूर्नामेंट हुआ था उसमें मेंस डबल में भारत के लिए पहला सिल्वर मेडल जीता चिराग शेट्टी और सात्विक रायरा, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी की जोड़ी ने। तो इतनी बातें आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है। और पूरी दुनिया में जो भी बैडमिंटन के टूर्नामेंट होते हैं उसको रेगुलेट करने वाली बॉडी कौन है? वो है आपका बीडब्ल्यूएफ। बीडब्ल्यूएफ का पूरा नाम है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, जिसकी स्थापना 1934 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर और इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट है पॉल एरिक। पॉल एरिक, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब हम अपने नेक्स्ट current affairs की तरफ। हमारा अगला करंट अफेयर का क्वेश्चन आपके सामने कहता है, अभी हाल ही में पहला French film festival, French film festival का आयोजन कहां पर किया गया? तो अभी किया गया कोलकाता में। तो वेस्ट बंगाल की कैपिटल जो कोलकाता है, ठीक है, जिसको सिटी ऑफ पैलेस कहते हैं, महलों का शहर कहते हैं, तो वहां पर पहली बार फ्रेंच फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया, ठीक है, जिसको होस्ट किए है इस बार कौन? हमारे अनिल कपूर जी ने, याद रखिएगा। कोलकाता की अगर हम बात करें तो बहुत सारे मामले में अभी कोलकाता करंट अफेयर में हाईलाइटेड रहा है। जैसे अभी कोलकाता में फोर्टी सेवेंथ नंबर का कोलकाता बुक फेयर का आयोजन हुआ था, जिसका थीम कंट्री था स्पेन, आपको याद होगा। अभी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा एक डेटा जारी किया गया जिसमें बोला गया कि भारत का सबसे सेफ सिटी, सबसे सुरक्षित शहर कौन है? तो कोलकाता है। वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल का ब्रांड एम्बेसडर, वेस्ट बंगाल का ब्रांड एम्बेसडर ये किसको बनाया गया? तो सौरभ गांगुली को बनाया गया, याद रखिएगा। 132वें नंबर का डुरंड कप, 132वें नंबर का जो डुरंड कप है, डुरंड कप का संबंध किससे है? फुटबॉल से है। तो 132वें नंबर का डुरंड कप का आयोजन कहां पर किया गया था? कोलकाता में ही किया गया था, सॉल्ट लेक स्टेडियम में, कोलकाता में। उसमें मोहन बगान जीत गए थे ईस्ट बंगाल को हराकर, याद रखिएगा। और भारत में पहला अंडर वाटर मेट्रो, भारत में पहला अंडर वाटर मेट्रो जो है वो कहां पर शुरू हुआ है? तो कोलकाता में शुरू हुआ है। तो इतनी बातें आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला करंट अफेयर का क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में कतर ओपन चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो पहला बार तो सवाल ये पूछा जाएगा, ये जो कतर ओपन चैंपियनशिप 2024 हुआ ये किस तरह का इवेंट है? ये एक टेनिस टूर्नामेंट था, ये एक टेनिस टूर्नामेंट रहा है, टेनिस टूर्नामेंट। तो कतर ओपन 2000, कतर ओपन चैंपियनशिप 2024 जो एक टेनिस टूर्नामेंट है उसमें वोमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता है? ईगा स्वेटेक ने। किसको हराकर? तो एलिना रिबाकिना को हराकर। तो ईगा स्वेटेक का संबंध पोलैंड से है और एलिना रिबाकिना के संबंध किससे है? तो कजाकिस्तान की है, याद रखिएगा। तो कतर ओपन चैंपियनशिप 2024 जो एक टेनिस टूर्नामेंट है, इसमें वोमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता है? ईगा स्वेटेक, जो पोलैंड की है। किसको हराकर? तो कजाकिस्तान की एलिना रिबाकिना को हराकर। याद रखिएगा, भूलना नहीं है, सुपर सुपर इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब बात यहां पर टेनिस की हो रही है, तो अब आइए पिछले एक साल में जो भी इंपॉर्टेंट टेनिस टूर्नामेंट रहे वो हम आपको रिवीजन कराते हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं ग्रैंड स्लैम। सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं ग्रैंड स्लैम। तो आप हमको बताओ कि एक साल में टेनिस के कितने ग्रैंड स्लैम होते हैं? तो एक साल में टेनिस के कितने ग्रैंड स्लैम होते हैं, कौन बताएगा? तो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। पहला कौन होता है? पहला होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद होता है फ्रेंच ओपन, उसके बाद होता है आपका विंबलडन ओपन, ये ब्रिटेन में होता है Wimbledon open, Wimbledon open, okay, और उसके बाद होता है आपका यूएस ओपन। तो एक साल में टेनिस के चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। एक पहला होता है यूएस ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद होता है फ्रेंच ओपन, उसके बाद होता है विंबलडन ओपन, उसके बाद होता है यूएस ओपन। तो टेनिस की दुनिया में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। पहला होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर होता है फ्रेंच ओपन, फिर होता है विंबलडन ओपन और फिर होता है यूएस ओपन। तो टेनिस की दुनिया में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, याद रखिएगा। तो उसमें अभी 2024 में पहला ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन अभी 2024 में हुआ, उसमें मेन सिंगल का टाइटल जीते हैं जेनिक सिनर, जो इटली के टेनिस प्लेयर है। किसको हराकर? तो डेनियल मेदवेदेव को हराकर, जो रशिया के टेनिस प्लेयर है, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट। और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? तो आर्यना सबालेंका ने जीता, जो बेलारूस की टेनिस प्लेयर है। किसको हराकर? तो झेंग किनवेन को हराकर, जो चाइना की टेनिस प्लेयर है। और सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज कि इसमें मेंस डबल का टाइटल किसने जीता? तो मेंस डबल का टाइटल जीते हैं भारत के रोहन बोपन्ना, जो इंडिया के हैं। ये सबसे उम्रदाज टेनिस प्लेयर है, 43 इयर्स के एज में इसने मेंस डबल का टाइटल जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन में, जिन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया। ठीक है, तो मेंस डबल का टाइटल जीते हैं रोहन बोपन्ना, जो इंडिया के टेनिस प्लेयर है, और इनके जोड़ीदार कौन थे? तो मैथ्यूज एबडन, जो ऑस्ट्रेलिया के टेनिस प्लेयर रहे। तो इतनी बातें आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट। कुछ और भी टेनिस टूर्नामेंट अगर हम देखें तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं डेविस कप। तो पूछेगा बताइए डेविस कप का संबंध किससे है? तो ये एक मेंस टेनिस टूर्नामेंट है, मेंस टेनिस टूर्नामेंट है। कौन? डेविस कप, जो इस बार स्पेन के मलागा में हुआ था। <coughs> इसको इटली जीत गया था ऑस्ट्रेलिया को हराकर।
उसके बाद एक वोमेन्स टेनिस टूर्नामेंट हुआ। वोमेन्स टेनिस टूर्नामेंट जिसको हम फेड कप कहते हैं, जिसको बिली जीन किंग कप के नाम से भी जाना जाता है। तो women's tennis tournament Fed Cup जिसको बिली जीन किंग कप कहते हैं, इसको पहली बार कनाडा जीत गया। किसको हराकर? इटली को हराकर। दो टेनिस प्लेयर, एक ईगा स्वेटेक जो पोलैंड की है और एक राफेल नडाल जो स्पेन के है, ये दोनों टेनिस प्लेयर को अभी इंफोसिस ने अपना ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया था, यह आपको याद रखना है। 2023 के अंत में ATP ranking, association of association of tennis professional, तो 2023 के अंत में एटीपी रैंकिंग में शीर्ष स्थान किसे मिला है? तो नोवाक जोकोविक को मिला है। और वुमेन्स रैंकिंग में किसको मिला है? ईगा स्वेटेक को, जो पोलैंड की टेनिस प्लेयर है। नोवाक जोकोविक तो सर्बिया से बिलोंग करते हैं, याद रखिएगा। अभी international tennis of hall of fame में शामिल होने वाले पहले एशियाई पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? तो अभी international tennis hall of fame में शामिल होने वाले पहले एशियाई मेंस खिलाड़ी जो बने हैं वो बने हैं एक लिएंडर पेस और एक विजय अमृतराज, ये आपको भूलना नहीं है। और उसके बाद अभी टेनिस के युगल वर्ग में, ठीक है, शीर्ष वरीयता हासिल करने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी कौन बने थे? रोहन बोपन्ना और मैथ्यूज एबडेन, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अभी ये मैंने आपको पढ़ा दिया था, अभी जस्ट बताया है। अभी किस खिलाड़ी ने इंटरनेशनल, किस खिलाड़ी ने, किस खिलाड़ी ने अभी international tennis federation world championship पुरस्कार जीता है? तो एक है नोवाक जोकोविक और एक आर्यना सबालेंका। तो नोवाक जोकोविक जो सर्बिया के टेनिस प्लेयर है, आर्यना सबालेंका जो बेलारूस की है, ये अभी international tennis federation world championship 2023 पुरस्कार जीते हैं। और अभी फिफ्थ नंबर का जो टेनिस प्रीमियर लीग 2023 का आयोजन हुआ, तो फिफ्थ नंबर का टेनिस प्रीमियर लीग 2023 में जो किसने, कौन विनर हुए? तो बेंगलुरु मावेरिवस विनर हुए हैं। किसको हराकर? तो बंगाल विजार्ड्स को हराकर। एक कप हुआ था यूनाइटेड कप, बहुत इंपॉर्टेंट है कि यूनाइटेड कप का संबंध किससे है? बैडमिंटन, आपका टेनिस से है। यूनाइटेड कप का संबंध टेनिस से है। तो यूनाइटेड कप 2024 जो सिडनी में हुआ था, ऑस्ट्रेलिया का शहर सिडनी में हुआ था, उसको किसने जीता था? जर्मनी जीत गया था। किसको हराकर? तो पोलैंड को हराकर। तो ये पॉइंट्स भी आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, तो टेनिस से रिलेटेड जितना भी बैक डेट का current affairs था वो मैंने आपको रिवीजन करा दिया। एक और रिवीजन करते हैं। अभी हाल ही में चेन्नई ओपन 2024 में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता है? यह भी एक टेनिस का टूर्नामेंट रहा है, अभी फरवरी मंथ में ही हुआ है चेन्नई ओपन 2024, ठीक है। इसमें मेन सिंगल का टाइटल जीते थे सुमित नांगल। तो सुमित नांगल का संबंध किससे है? टेनिस से है। तो अभी इन्होंने चेन्नई ओपन चैंपियनशिप में एटीपी टूर्नामेंट 2024 में मेन सिंगल का टाइटल जीत लिया है। किसको हराकर? तो इटली के लुक्का नार्दी को हराकर, इटली के लुक्का नार्दी को हराकर, याद रखिएगा। और इसमें मेंस डबल का टाइटल जीते हैं राजकुमार रामनाथन और साकेत मोइनेनी। तो ये भी पॉइंट्स आपको याद रखना है। चलिए अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट current affairs की तरफ। हमारा अगला current affairs है कि अभी हाल ही में विश्व सामाजिक मंच का सोलहवां सम्मेलन कहां पर आयोजित हुआ है? तो ये नेपाल के काठमांडू में, ठीक है। तो सिक्सटींथ नंबर का एक कॉन्फ्रेंस हुआ है वर्ल्ड सोशल फोरम। तो वर्ल्ड सोशल फोरम जो कॉन्फ्रेंस है सिक्सटींथ नंबर का, ये कहां पर आयोजित हुआ? नेपाल के काठमांडू में। और इस बार उसकी थीम क्या रही है? एक और दुनिया संभव है, एक और दुनिया संभव है, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट है। बात नेपाल की हो रही है तो नेपाल की कैपिटल क्या है? तो काठमांडू है। नेपाल की करेंसी क्या है? तो रुपया है। नेपाल के राष्ट्रपति कौन है वर्तमान में प्रेसिडेंट? तो रामचंद्र आप, आपका पौडल, रामचंद्र पौडल। और नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है, प्राइम मिनिस्टर? तो पुष्प कमल दहल है, याद रखिएगा पुष्प कमल दहल। पूछेगा कि भारत के कितने ऐसे राज्य हैं जो नेपाल से अपना बाउंड्री शेयर करते हैं? तो याद रखना पांच राज्य, पांच राज्य नेपाल से अपना बाउंड्री शेयर करते हैं, एक उत्तराखंड, एक उत्तर प्रदेश, एक बिहार, वेस्ट बंगाल और सिक्किम। और नेपाल की कैपिटल जो काठमांडू है, नेपाल की कैपिटल जो काठमांडू है, वहां पर किसका हेडक्वार्टर है? तो सार्क का हेडक्वार्टर है। आप पढ़े होंगे सार्क, सार्क का हेडक्वार्टर कहां है? तो नेपाल की कैपिटल काठमांडू में है। सार्क का पूरा नाम है South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। इसकी स्थापना 1985 में हुई थी, काठमांडू में इसका हेडक्वार्टर है <coughs> और इसके आठ कंट्री मेंबर है। कौन कौन? इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव और बांग्लादेश। और अभी सूर्य किरण नाम का एक मिलिट्री एक्सरसाइज ये भारत और नेपाल के आर्मी के बीच हुआ था, सूर्य किरण नाम का मिलिट्री एक्सरसाइज। तो इतनी बातें आपको याद रखना है। बात सम्मेलन की हो रही है तो अब आइए कौन कौन सा सम्मेलन पिछले एक साल में आयोजित हुआ है राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय स्तर के, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर जो भी इंपॉर्टेंट सम्मेलन हुए हैं, समिट हुए हैं, आइए एक बार हम लोग इसका रिवीजन करते हैं। तो भैया ब्रिक्स सम्मेलन 2023 ये हर साल होता है, इस बार का ये बारहवां संस्करण था, ठीक है, ट्वेल्थ एडिशन था, ट्वेल्थ नहीं शायद फिफ्टींथ एडिशन था, पंद्रहवां संस्करण था। तो इस बार ये पंद्रहवां संस्करण था ब्रिक्स सम्मेलन। ब्रिक्स का पूरा नाम है Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो ब्रिक्स सम्मेलन 2023 जो पंद्रहवां संस्करण था, ठीक है, ये कहां पर हुआ था 2023 में? तो साउथ अफ्रीका में हुआ था, साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में 22 से 23 अगस्त को। और इसमें 1 जनवरी 2024 को कितने नए कंट्री मेंबर ब्रिक्स के सदस्य बने हैं? तो पांच। पांच कौन कौन है? Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arab और यूएई। तो ये पांच देश 1 जनवरी 2024 को ब्रिक्स के नए मेंबर बन गए हैं। अर्जेंटीना भी इसका मेंबर बनना था, लेकिन इसने बोला कि हम मेंबर नहीं बनेंगे ब्रिक्स का, याद रखिएगा। अभी संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन 2023 इसको कौन होस्ट किया था? तो संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर संघाई नहीं है, बीजिंग है। देखो ब्रिक्स का हेडक्वार्टर संघाई है, ब्रिक्स का हेडक्वार्टर संघाई है जो चाइना में है, लेकिन संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर संघाई नहीं है, वो बीजिंग में है। तो ये कंफ्यूजन एकदम दूर रखिएगा। तो तेईसवां संस्करण था इस बार संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन 2023 को होस्ट किया था भारत। संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन में टोटल नाइन कंट्री मेंबर है। नौ कंट्री मेंबर कौन कौन है? Pakistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan, Russia, China, India और ईरान। ईरान नाइन्थ नंबर का कंट्री मेंबर बना था संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन का। नाइन्थ नंबर का कंट्री मेंबर बना है ईरान संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन का। नाइन्थ नंबर का कंट्री मेंबर बना है ईरान। और 2023 में जो संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन हुआ था मीटिंग, उसको होस्ट किया था भारत। और संघाई कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन ने 2022-23 के लिए कल्चरल कैपिटल और टूरिज्म कैपिटल डिक्लेयर किया था वाराणसी को। यह भी आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा गया है। और 18वें नंबर का, एटीन्थ नंबर का जो जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ था, जिसमें टोटल अब 101 देश हो चुके हैं, क्योंकि अफ्रीकन यूनियन इसके अब नए मेंबर बन चुके हैं, जिसमें टोटल 55 देश है। तो जी ट्वेंटी सम्मेलन 2023 जो 9 से 10 सितंबर को हुआ था भारत में, न्यू दिल्ली के भारत मंडपम में हुआ था, इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में, ठीक है, जिसका थीम था वासुदेव कुटुंबकम। तो एटीन्थ नंबर का जी ट्वेंटी सम्मेलन को होस्ट किया था भारत, जबकि 2024 में जो जी ट्वेंटी सम्मेलन होगा वो ब्राजील में होगा। फोर्टी नाइन्थ नंबर का जी सेवन समिट ये 2023 में कहां पर हुआ था? जापान में हुआ था। ये आपको याद रखना है, जापान के हिरोशिमा में। और जी सेवन में टोटल सात सदस्य देश है, कौन कौन? तो Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएस। क्वाड सम्मेलन 2023, तो क्वाड का पूरा नाम है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। तो क्वाड सम्मेलन 2023 जिसमें चार सदस्य देश आते हैं क्वाड में, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यूएस और जापान। 2023 में इसको होस्ट किया था जापान और 2024 में क्वाड सम्मेलन को होस्ट करेगा भारत। 43 नंबर का जो एशियन समिट हुआ था, association of South East Asia nation, जिसका हेडक्वार्टर इंडोनेशिया का जकार्ता है, तो 43 नंबर का एशियन समिट 2023 को होस्ट किया था इंडोनेशिया। और बिमस्टेक सम्मेलन 2023 इसको होस्ट किया था 2023 में थाईलैंड। बिमस्टेक इसकी स्थापना 1997 में हुई थी, हेडक्वार्टर बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है। बिमस्टेक का पूरा नाम है Bay of Bengal Initiative Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसमें सात सदस्य देश है, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड और नेपाल। तो 2023 में बिमस्टेक सम्मेलन को होस्ट किया है थाईलैंड। और क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस 2024, क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस 2024 ये मुंबई में आयोजित हुआ है। और समर ओलंपिक 2020, समर ओलंपिक 2020 जो है ये टोक्यो में आयोजित हुआ, याद रखिएगा। जबकि 2024 वाला जो समर ओलंपिक है ये आपका फ्रांस की कैपिटल पेरिस में होगा और 2028 वाला जो समर ओलंपिक है 2028 वाला ये लॉस एंजल्स अमेरिका में होगा, जिसमें पांच नए खेलों को शामिल किया गया है, जिसमें एक क्रिकेट भी है। 2024 में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहां होगा? रशिया में होगा। और United Nation Framework Convention to Climate Change के द्वारा आयोजित कॉप सम्मेलन, तो 2023 में जो कॉप 28 सम्मेलन हुआ था इसमें जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दों पर चर्चा होता है। तो 2023 में जो कॉप 28 सम्मेलन हुआ था ये यूएई में हुआ था, यूएई के दुबई में। जबकि कॉप 29 समिट ये अजरबैजान के बाकू में होगा 2024 में। पांचवें नंबर का वर्ल्ड आयुर्वेद सम्मेलन, तो पांचवें नंबर का वर्ल्ड आयुर्वेद सम्मेलन जो है इसका आयोजन केरल में हुआ था, तिरुवनंतपुरम में, सुपर इंपॉर्टेंट है। और 82 नंबर का अभी इंडियन रोड कांग्रेस का आयोजन ये कहां पर हुआ? गांधीनगर गुजरात में। विश्व मसाला कांग्रेस इसका आयोजन मुंबई में हुआ था, चौदहवां संस्करण था। अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023, पहली बार इंटरनेशनल समिट ऑन एडवोकेट, तो अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का आयोजन न्यू दिल्ली में हुआ है पहली बार। पहली बार हल्दी सम्मेलन 2023, फर्स्ट टाइम टर्मरिक समिट हल्दी सम्मेलन का आयोजन ये आपका मुंबई में हुआ है। ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 इसका आयोजन मुंबई में हुआ। वर्ल्ड हेल्थ समिट 2023 इसका आयोजन जर्मनी की कैपिटल बर्लिन में हुआ है। जी सेवेंटी सेवन सम्मेलन 2024 इसका आयोजन, इसको होस्ट किया था Uganda. World Bank Development Committee का 108वें नंबर का जो मीटिंग हुआ वो मोरक्को के मराकश में हुआ था। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का 141वां सत्र ये भारत के मुंबई में हुआ था, जियो कन्वेंशन सेंटर में। कॉप 29 समिट 2024 ये अजरबैजान के बाकू में होगा, ठीक है। और अभी कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन का नाइनटी, नाइनटीन्थ नंबर का समिट ये सिक्किम में आयोजित किया गया। 91 नंबर का इंटरपोल का सम्मेलन ये ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना में हुआ था। दूसरे नंबर का वर्ल्ड लोकल प्रोडक्शन फोरम का आयोजन ये नीदरलैंड की कैपिटल द हेग में हुआ है। सिक्स्थ नंबर का India Science Summit and Expo का आयोजन ये अहमदाबाद में हुआ है। और 82 नंबर का इंडियन हिस्ट्री कांग्रेस का आयोजन ये तेलंगाना के वारंगल में हुआ था, काकटिया यूनिवर्सिटी में, ठीक है, ये आपको भूलना नहीं है। अभी हमारे उपराष्ट्रपति के द्वारा बांधों की सुरक्षा पर, डैम्स के प्रोटेक्शन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन जयपुर में किया गया।
फूड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन जिसका हेडक्वार्टर इटली में है, रोम, तो फूड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन ने किसानों के अधिकार पर पहला ग्लोबल समिट का आयोजन कहां किया? भारत में। बारहवें नंबर का, ट्वेल्थ नंबर का वर्ल्ड हिंदी सम्मेलन 2023 ये फिजी में आयोजित किया गया। और तीसरे नंबर का वर्ल्ड हिंदू सम्मेलन 2023 ये बैंकॉक में आयोजित किया गया। दिसंबर 2023 में भारत अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति का 81 नंबर का मीटिंग ये भारत इसको होस्ट किया है। पांचवें नंबर का वर्ल्ड कॉफी समिट ये भारत में हुआ बेंगलुरु में, जिसके ब्रांड एम्बेसडर रोहन बोपन्ना बने थे, जो टेनिस से बिलोंग करते हैं। और यूनाइटेड नेशन का पहला जल सम्मेलन वाटर समिट का आयोजन न्यूयॉर्क में हुआ है। दुनिया की पहली ह्यूमनॉइड रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन जेनेवा में हुआ। इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 का आयोजन ये न्यू दिल्ली में हुआ है। फूड सेफ्टी रेगुलेटर्स का पहला ग्लोबल समिट 2023 इसका आयोजन भारत में हुआ। दूसरे नंबर का confederation of Indian industry India Nordic और बाल्टिक बिजनेस कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन न्यू दिल्ली में हुआ है। वर्ल्ड रेडियो कम्युनिकेशन समिट 2023 का आयोजन यूएई में हुआ। अभी 58 नंबर का all India DGP IGP annual summit इसका आयोजन जयपुर में हुआ है। कुछ और भी सम्मेलन देखें तो भारत में पहली बार यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का 46 नंबर की सत्र की अध्यक्षता भारत कर रहा है, याद रखना। और यूनेस्को में भारत का परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन है? विशाल वी वर्मा है। और नाइनटीन्थ नंबर का अभी नॉन अलाइंड मूवमेंट इसका सम्मेलन अभी युगांडा में हुआ है, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट है। और कॉमनवेल्थ अटॉर्नी, जितने भी कॉमनवेल्थ कंट्री है, 54 कॉमनवेल्थ कंट्री है, उनमें कॉमनवेल्थ अटॉर्नी जनरल और सॉलिसिटर जनरल का कॉन्फ्रेंस, इसका आयोजन कहां पर हुआ था? न्यू दिल्ली में हुआ था। यह मैंने आपको पढ़ाया है। और अभी हाल ही में समुद्री शैवाल खेती को बढ़ावा देने के लिए पहला नेशनल समिट कहां पर हुआ? तो गुजरात में हुआ है, ठीक है, यह भी आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। और अभी सातवें नंबर का हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? तो ऑस्ट्रेलिया में किया गया था, 9 से 10 फरवरी को ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में, जिसका थीम था टुवर्ड्स, <coughs> ठीक है, याद रखिएगा। इसमें फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर इसमें पार्टिसिपेट किए थे, सुपर इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट कि अभी हाल ही में लखपति दीदी सम्मेलन, तो 2025 तक सरकार का लक्ष्य है कि 2 से 3 करोड़ महिलाओं का जो एनुअल इनकम है उसको 1 लाख करना, तो उसके लिए लखपति दीदी सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? राजस्थान में। राजस्थान के डूंगरपुर के बेणेश्वर धाम में लखपति दीदी सम्मेलन का आयोजन किया गया। और इस सम्मेलन का आयोजन किसके द्वारा किया गया? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। ये आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं और अभी हाल ही में पहली बार डिजिटल इंडिया फ्यूचर स्किल शिखर सम्मेलन, तो भारत में डिजिटल इंडिया कॉन्सेप्ट को बेहतर करने के लिए, टेक्नोलॉजी और आईटी सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए पहली बार डिजिटल इंडिया फ्यूचर स्किल्स शिखर सम्मेलन का आयोजन गुवाहाटी में किया गया। ठीक है, याद रखिएगा किसके द्वारा, तो इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मिनिस्टर के द्वारा 15 फरवरी को। क्लियर? और अभी याद रखिएगा, अब आते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की तरफ। हमारा अगला करंट अफेयर है कि अभी नाइन्थ नंबर का, नौवें नंबर का रायसीना डायलॉग में किस देश के प्रधानमंत्री मुख्य अतिथि होंगे? तो ग्रीस। तो याद रखिएगा एक सम्मेलन होता है, उस सम्मेलन का नाम है रायसीना डायलॉग। तो नाइन्थ नंबर का रायसीना डायलॉग में किस देश के प्रधानमंत्री मुख्य अतिथि होंगे? तो ग्रीस के। रायसीना डायलॉग की बात करें तो इसके ऑर्गेनाइजर कौन है? तो 2024 में जो रायसीना डायलॉग होगा कहां पर? दिल्ली में होगा, जहां रायसेना की पहाड़ी है, राष्ट्रपति भवन के बगल में, ठीक है, रायसेना की पहाड़ी है। तो ऑर्गेनाइजर कौन है इसका? तो ऑब्जर्वर फाउंडेशन और फॉरेन मिनिस्ट्री। ये इस बार का नौवां संस्करण है, ये 21 से लेकर 22 फरवरी तक इसका आयोजन होगा। इसमें चीफ गेस्ट है ग्रीस के प्रेसिडेंट, जिसका नाम है किरियाकोस मित्सोकस। किरियाकोस मित्सोताकिस, किरियाकोस मित्सोताकिस जो है ये ग्रीस के वर्तमान में प्रेसिडेंट है। यही रायसीना डायलॉग में जो है वो आपके चीफ गेस्ट बन के आ रहे हैं, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट है। क्लियर? ओके। और इसका थीम क्या है रायसीना डायलॉग का? तो थीम है Chaturanga conflict I contest I cooperation I create. तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है, ठीक है। चलिए ग्रीस की बात हो रही है तो देखो ग्रीस की कैपिटल क्या है? एथेंस। ग्रीस की कैपिटल एथेंस है और एथेंस में ही पहली बार ओलंपिक हुआ था, समर ओलंपिक 1896 में। ग्रीस की करेंसी है यूरो, ये आपको याद रखना है। ग्रीस के प्रधानमंत्री तो आपको पता चल ही गया कौन है, तो किरियाकोस मित्सातोकिस, मित्साताकिस है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है ग्रीस के? तो वो है आपका कैरियना स्केलेरोपोलू, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी जो है जब ग्रीस की यात्रा पर गए थे तो वहां पर ग्रीस का सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जिसका नाम है grand cross of the order of honour award से सम्मानित किया गया था। तो प्रधानमंत्री मोदी जी जब ग्रीस की यात्रा पर गए थे तो वहां पर उनको सबसे highest civilian award grand cross of the order of honour award से सम्मानित किया गया। और अभी रिसेंटली हमने ग्रीस से रिलेटेड एक करंट अफेयर पढ़ा था तीन चार दिन पहले कि ग्रीस देश ने समलैंगिक विवाह को वैध बना दिया है। तो कौन ऐसा देश है अभी हाल ही में सेम सेक्स मैरिज को वैलिड कर दिया है? तो ग्रीस। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है। क्लियर? चलिए हमारा आज का शायद ये आखिरी करंट अफेयर है कि अभी दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह, लकड़ी का बना हुआ सैटेलाइट, उसको नासा और किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा जाक्सा। तो जाक्सा आपको पता है ये जापान की स्पेस एजेंसी है। जैसे हमारे देश की स्पेस एजेंसी है इसरो, अमेरिका की स्पेस एजेंसी है नासा, ठीक है, और उस रसिया की स्पेस एजेंसी है रॉस कॉस्मोस, उसी तरह जापान की स्पेस एजेंसी है जाक्सा। तो दुनिया का पहला लकड़ी का बना हुआ एक सैटेलाइट, उसको नासा और किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? जाक्सा के द्वारा। जाक्सा जो जापान की स्पेस एजेंसी है। तो नासा और जापान की एरोस्पेस कंपनी जिसका नाम है जाक्सा, जाक्सा का पूरा नाम है जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी। तो इन्होंने अंतरिक्ष उड़ान को और अधिक टिकाऊ बनाने के लिए लिग्नोसेट नाम का दुनिया का पहला लकड़ी का सैटेलाइट को स्पेस में लॉन्च करने की योजना बना रहा है। कौन कौन? तो एक जाक्सा और एक नासा। तो अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा और जापान की स्पेस एजेंसी जो जाक्सा है, इन दोनों ने मिलकर स्पेस उड़ान को और अधिक टिकाऊ बनाने के लिए लिग्नोसेट नामक दुनिया का पहला लकड़ी का बना हुआ सैटेलाइट, ठीक है, को स्पेस में लॉन्च करने की योजना बना रहा है। लिग्नोसेट जो है ये मैग्नोलिया लकड़ी से बना हुआ है। तो अगर थोड़ा डीपली अगर एग्जामिनर जाके सवाल पूछे तो पूछेगा कि अभी बताओ, अभी हाल ही में नासा और जाक्सा ने मिलकर जो लकड़ी का सैटेलाइट बनाया था उस सैटेलाइट का नाम क्या है? तो उस सैटेलाइट का नाम है लिग्नोसेट सैटेलाइट। कौन सा सैटेलाइट? लिग्नोसेट सैटेलाइट, ठीक है। और ये जो लिग्नोसेट सैटेलाइट है ये किस लकड़ी से बनाया गया है? तो मैग्नोलिया नाम का लकड़ी से बना है, जो एक कॉफी मग आकार का सैटेलाइट होगा। 2024 के गर्मियों तक पृथ्वी की कक्षा में इसको लॉन्च करने की तैयारी किया जा रहा है। मतलब इसी साल 2024 में मई जून में आपका गर्मी में इसको लॉन्च किया जाएगा। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्लियर? चलो, तो ये लकड़ी का एक सैटेलाइट होगा जो पहली बार इसको नासा और जाक्सा जो जापान की स्पेस एजेंसी है इसको लॉन्च करेगा गर्मी में 2024 में। और ये उस सैटेलाइट का नाम क्या होगा? लिग्नोसेट सैटेलाइट। ये किस लकड़ी से बना होगा? तो मैग्नोलिया नाम का लकड़ी से। कौन? मैग्नोलिया नाम का लकड़ी से। सारा डिटेल में ये लिखा हुआ है, ठीक है। चलो याद रखिएगा, भूलना नहीं है। नासा की बात हो रही है। नासा का पूरा नाम है National Aeronautics and Space Administration. इसकी स्थापना 1958 में हुई थी, ये आपको पता है। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। इसके एडमिनिस्ट्रेटर का नाम है बिल नेल्सन। और नासा का मोटो का नाम है for the benefit of all. NASA और इसरो के द्वारा अभी एक मिशन लॉन्च किया जाएगा 2024-25 तक, उसका नाम है निसार मिशन। निसार ये अर्थ के ऑब्जर्वेशन के लिए है। निसार का पूरा नाम है NASA ISRO synthetic aperture radar, ये भी आपको याद रखना है। ये नासा और इसरो का ज्वाइंट मिशन है जिसका नाम है निसार, जो 2024-25 तक लॉन्च होगा। निसार का पूरा नाम है NASA ISRO synthetic aperture radar. LUPEX, ये आपको भूलना नहीं है। ल्यूपेक्स जो है ये इंडिया और जापान का मून मिशन का नाम है। ल्यूपेक्स इंडिया और जापान का मून मिशन का नाम है। ल्यूपेक्स का पूरा नाम है lunar पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन, याद रखिएगा। और अभी फैल्कन 9 नाम का रॉकेट से, फैल्कन 9 फैल्कन 9 नाम का रॉकेट से नासा के गुप्त स्पेस प्लेन जिसका नाम है एक्स थर्टी सेवन बी को भी लॉन्च किया गया था। और जापान चांद पर जाने वाला पांचवा देश भी बन गया है, ठीक है। अमेरिका, रसिया, चाइना, इंडिया के बाद जापान पांचवा देश बना है जो चंद्रमा पर कदम रखा था, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये सब आपको नासा के बारे में याद रखना है, भूलना नहीं है, ठीक है। और कंप्लीट है। तो ये हमारा आज का करंट अफेयर की क्लासेस समाप्त हो गई। तो देखिए मेरे करंट अफेयर में आपको यही खास बात देखने को मिलेगा कि हम आपको daily current affairs भी पढ़ाते रहेंगे और उसी को लिंक करते हुए आपको बैकडेट का करंट अफेयर भी रिवीजन कराते रहेंगे ताकि आपको सब कुछ याद रहे, ठीक है। क्योंकि daily current affairs पढ़ना जितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप बैकडेट का आपको करंट अफेयर याद है कि नहीं, ठीक है। इसलिए हम रेगुलर के करंट अफेयर में हम आपको लेटेस्ट करंट अफेयर के साथ साथ बैकडेट का भी रिवीजन कराते रहते हैं और सहज तरीके से पढ़ाते हैं, आसान शब्दों में पढ़ाते हैं ताकि करंट अफेयर पढ़ने में आपको मजा आए, इंटरेस्ट आए, ठीक है। चलिए, तो thank you everyone, thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने अपना कीमती वक्त दिया। Thank you so much. Session को आप लोग लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। Thank you everyone, all the best आप सबको, बेस्ट ऑफ लक।